जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr. Tanveer Abbas और मैं चाइना से एम बी बी एस कर रहा हूं। मुझे चाइना आए ढाई साल हो गए हैं और ये मेरी तीसरी Eid है जो मैं घर वालों से दूर मना रहा हूँ। तो आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि हम जो Pardaisi लोग होते हैं, जो घर वालों से दूर Eid मनाते हैं, हमारे क्या ख़यालात होते हैं Eid वाले दिन, हमारी क्या फीलिंग्स होती हैं, हम क्या फ़ील कर रहे होते हैं, हमारी क्या एक्टिविटीज़ होती हैं, हम सारा दिन क्या करते हैं। और उसके बाद फिर मैं आपके साथ एंड पे बहुत इंपॉर्टेंट बात शेयर करूंगा कि मेरा इस video बनाने का क्या मकसद है, इस video का क्या सबक। छोटे होते हम सुना करते थे कि वालिदैन और घर वालों के बिना कोई Eid नहीं होती। अब हम बाहर आते हैं, अब वाक़ई ही पता चलता है कि घर वालों के बिना कोई Eid नहीं होती। हम आधे लोग तो अपने कपड़े तक नहीं लेते और आधे लोग तो सिर्फ नमाज़ पढ़ते हैं। हम नमाज़ भी सिर्फ यह है कि फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ अदा करने के लिए पढ़ते हैं, थोड़ी देर बैठते हैं, दोस्तों से बातें करते हैं और फिर आधे लोग तो ऐसे होते हैं कि वो पिक्चर्स तक नहीं लेते। फिर हम वापस चले जाते हैं, अपने रूम में जाते हैं और सो जाते हैं। क्यों सो जाते हैं? इसलिए क्योंकि अगर सारा दिन जागते रहेंगे तो ज़ाहिर सी बात है दिल और दिमाग में ख़्याल आते रहेंगे और ख़्याल आएंगे जब पेरेंट्स को, घर वालों को याद करेंगे तो रोना आएगा। वो कहते हैं ना, Eid वाले दिन रोया नहीं करते। कौन नहीं रोता यार, कुछ सामने रोते हैं, कुछ अपने रूम्स में जाके रोते हैं अकेले बैठ के। ज़ाहिर सी बात है जब पेरेंट्स हयात हों, जब घर वाले हों और हमें उनसे दूर रहना पड़े मजबूरियों में, तो रोना तो बंदे को आ जाता है, फीलिंग्स होती हैं इंसान। बहरहाल मेरा इस video को बनाने का मकसद ये था कि मैं जो foreigners होते हैं, जो अपने घर वालों से दूर होते हैं, उनकी फीलिंग्स को बयान करूं कि पता चले कि उन पे क्या बीतती है। आप लोग तो जो घर वालों के साथ होते हैं बहुत खुश होते हैं। आप लोगों को लग रहा होता है कि हम बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंगों में रहते हैं, हम फोर स्टार जगह पे रहते हैं और बड़े खुश होते हैं। लेकिन जब ऐसे त्यौहार आते हैं या वैसे भी दूसरे नॉर्मल दिनों में जब हम घर वालों से दूर होते हैं, माँ की रोटी खाने को तरस रहे होते हैं, भाइयों के साथ गले मिलने को तरस रहे होते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इस video का मकसद ये था कि मैं उनकी फीलिंग्स को बयान करूं और उसके साथ साथ ये video सिर्फ रोना दिखाने के लिए नहीं है। ये video मैंने बनाई है कि आपको मोटिवेट करूं, मेरे इन भाइयों को मोटिवेट करूं जो अपने घर वालों से दूर हैं, जो पढ़ने के लिए आए हुए हैं, जो कि रोज़ी रोटी कमाने के लिए आए हुए हैं। ये मुश्किल वक्त है, हमने इस मुश्किल वक्त को काटना है, इंशाअल्लाह अच्छे दिन भी आएंगे। वो कहते हैं ना, बुरे और अच्छे वक्त की एक खासियत होती है कि बुरा वक्त भी गुजर जाता है, अच्छा वक्त भी गुजर जाता है। अब मुश्किल टाइम है, ये गुजर जाएगा, इंशाअल्लाह अच्छे दिन आएंगे जब हम अपने घर वालों से मिलेंगे और ख़ुश होंगे और इंशाअल्लाह यहाँ से ग्रेजुएट होके निकलेंगे इंशाअल्लाह और डॉक्टर होंगे। तो I hope आपको video अच्छी लगी होगी और आप समझ गए होंगे इस video बनाने का मेरा क्या मकसद था। Thank you.